Hi everyone, welcome to JR Talks YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि एग्जाम्स का समय आ चुका है और बहुत सारे बच्चों के एग्जाम्स अभी कुछ ही दिनों के अंदर स्टार्ट हो जाएंगे। दसवीं और बारहवीं के बोर्ड एग्जाम भी शुरू हो रहे हैं, कुछ बाकी जो स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स हैं उनके बोर्ड एग्जाम नहीं तो फाइनल एग्जाम शुरू हो रहे हैं। तो यार उनके मन में एक डाउट हमेशा से रहता है कि सर हम कितने परसेंटेज लाए। तो काफी सारे बच्चे हाल ही में मुझे मैसेज कर रहे थे कि सर क्या मैं अगर 90% लाता हूं तो क्या मेरे लिए बेस्ट होगा क्या, क्या मैं 95% लाता हूं तो मेरे लिए बेस्ट होगा क्या। कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिनका कहना यह था कि सर हमारे अगर 70, 75, 80 परसेंटेज अगर आ जाते तो क्या ये चल जाएगा क्या, मतलब हमारा काम चल सकता है क्या। तो यार एक सवाल आपके मन में उठ के आता है कि कितना परसेंटेज लाना बेस्ट होता है या फिर बेटर होता है। तो आइए इसी मुद्दे पे हम इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे कि अगर आप एक स्टूडेंट हो टेंथ तक के, ट्वेल्थ तक के, और आपका परसेंटेज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको कितने परसेंटेज लाने पड़ेंगे ताकि आपकी आगे की जो पढ़ाई है या फिर आगे का जो करियर है वो स्मूथली चल सके। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है JR Talks. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हो कि एग्जाम जो होता है वो हम इसलिए देते हैं ताकि हमारे पास जो नॉलेज है उसको हम एग्जामिन कर सके, करेक्ट है। इसीलिए इसका नाम भी रखा गया एग्जाम, परीक्षा। हिंदी में बोलूं तो इसको बोलते हैं परीक्षा, यानी कि आपने पूरे साल क्या पढ़ाई की, आपने क्या कौन से सब्जेक्ट का नॉलेज लिया, उस नॉलेज जो आपने लिया है क्या आप उसको डिलीवर कर पा रहे हो, क्या आप उसको उस पेपर के शीट में, आंसर शीट जिसको बोलते हैं, उसमें उतार पा रहे हो। अगर आप उसमें उतार पा रहे हो तो अगर आपने बहुत अच्छी तरीके से उतारा तो ऑब्वियसली आपको अच्छे परसेंटेज आएंगे। अगर आपने अच्छे तरीके से नहीं उतारा, आपने अच्छे तरीके से नॉलेज नहीं गेन किया हुआ है तो आपके परसेंटेज कम आएंगे। लेकिन क्या वाकई में ये परसेंटेज जो है वो मैटर करता है जिंदगी में? क्या वाकई में हम बेस्ट से बेस्ट परसेंटेज लाने के पीछे हमें भागना चाहिए? तो इसका सवाल हां भी है और ना भी है। मतलब इसका जो जवाब है, अगर मैं बोलूं कि यार हम हमेशा से यही बोलते आते हैं बच्चों को कि परसेंटेज के पीछे भागो, मतलब 80, 90%, 95% लाओ, तो एक तरीके से ये बिल्कुल सही है कि आपको ज्यादा से ज्यादा परसेंटेज लाना चाहिए, और एक तरीके से थोड़ा ये गलत भी है। मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोलूंगा कि गलत है, लेकिन थोड़ा कहीं ना कहीं गलत इसलिए है कि ये जो वीडियो आप देख रहे हो ना, इसमें कुछ ऐसी बातें मैं करूंगा जो शायद आज के पहले इस किसी टीचर ने नहीं कही होगी आप लोगों को। लेकिन मैंने जैसे आपको बोला है कि ये जो चैनल है ये बहुत अलग चैनल है, इसमें हम लोग बहुत खुल के बात करते हैं, स्टूडेंट्स के लिए, स्टूडेंट्स के हित में भी बात करते हैं। कुछ आपके लिए कुछ ऐसी चीजें होती है जो अच्छी होती है लेकिन कड़वी होती है। कुछ कुछ बातें हमारे पेरेंट्स हमको चिल्लाते हैं, डांटते हैं, लेकिन वो कड़वी होती है, लेकिन ऑब्वियसली उनका कहीं ना कहीं एक मीनिंग होता है। तो सेम उसी प्रकार आज कुछ बातें करने वाले हैं। सबसे पहले यहां पे मैं आपको बात एक बोलना चाहूंगा जो कि है कि डिसाइड what you want. आपको चाहिए क्या, आपको कितने परसेंटेज चाहिए वो आपको डिसाइड करना है। लेकिन क्या दोस्तों एक सबसे इंपॉर्टेंट सवाल का मेरे जवाब देना कमेंट सेक्शन में कि क्या परसेंटेज जिंदगी में मैटर करता है। जैसे कल मैं एक लाइव सेशन ले रहा था, उसमें एक बच्चा मुझे पूछा, और काफी ऐसे पूछते हैं, मुझसे भी पूछते हैं, बाकी लोग को पूछते हैं। एक फॉर्मूला था जिसका नाम है a plus b the whole square और इसका वैल्यू होता है a square plus two a b plus b square, correct है? ये इसका क्या है, वैल्यू है। तो किसी ने मेरे को पूछा कि सर मुझे एक बात बताना कि आपका तो पढ़ाई वढ़ाई हो गया है, तो क्या हमने जो ये a plus b the whole square जो फॉर्मूला पढ़ा था एट्थ स्टैंडर्ड में, क्या आपको काम आ रहा है क्या जिंदगी में अपने? तो मैंने बोला नहीं काम आ रहा है। अरे कहां से काम आएगा? तो यार वो बच्चा हंसने लगा, बोलता है कि सर फिर हम लोग जो पढ़ाई करते हैं उसका तो रियल लाइफ में कोई यूज ही नहीं है, तो हमें नहीं पढ़ना चाहिए, हम क्यों इतना मेहनत करके पढ़ते हैं, हम क्यों परसेंटेज निकालते हैं। तो मेरा उसको एक जवाब था और मैं ये आप लोग को भी बोलना चाहूंगा कि समझ लो कि एट्थ स्टैंडर्ड में आप लोग अभी पढ़ रहे हो और एट्थ स्टैंडर्ड में ये a plus b the whole square का फॉर्मूला है a square plus two a b plus b square. अगर आपने इसमें पढ़ाई नहीं किया, एट्थ स्टैंडर्ड में ये फॉर्मूला आपने याद नहीं किया, ठीक है, तो आप जब नाइन्थ में जाओगे, क्योंकि तो पढ़ना तो जो सिस्टम चला आ रहा है एजुकेशन सिस्टम उसके हिसाब से पढ़ना है, ऐसा तो नहीं है ना आप खुद से ही मतलब खुद से ही आप इंजीनियर बनना चाहते हो तो गए, मतलब ऐसा प्रिंट निकाल लिया, उसके ऊपर लिख दिया बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कंप्लीट कर लिया मैंने, खुद से तो आपको डिग्री मिलेगा नहीं, आपको पढ़ाई तो करना पड़ेगा, जूनियर सीनियर पहली दूसरी तीसरी ऐसे करते करते दसवीं तक आना पड़ेगा, फिर ग्यारहवीं फिर बारहवीं, फिर ऐसे उसके बाद चार साल इंजीनियरिंग, फिर ऐसे ही आगे पढ़नी पड़ेगी। तो एजुकेशन सिस्टम है वैसे तो पढ़ना पड़ेगा ही, लेकिन सवाल जो था a plus b whole square ये रियल लाइफ में काम आता है नहीं आता है। लेकिन अगर ये आप एट में नहीं पढ़ोगे तो नाइन्थ में जब जाओगे तो ये जो a plus b the whole cube का जो फॉर्मूला है, ठीक है, a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube, ये जो फॉर्मूला है इसका मीनिंग या फिर ये कहां से डिराइव हुआ ये समझेगा क्या? समझ में आ रहा है? इसका कहने का मतलब ये है कि हमें एकेडमिक्स क्यों होते हैं, सातवीं के बाद आठवीं, आठवीं के बाद नौवीं, क्यों? क्योंकि जो चीज हम पहले पढ़ते हैं उसका भले असली जिंदगी में कोई यूज ना हो, लेकिन उसका आने वाले स्टेप्स में बहुत रोल होता है। जैसे सीढ़ियां हम चढ़ते हैं दोस्तों, ये सीढ़ियां होती है, तो आप पहली सीढ़ी के बाद दूसरी सीढ़ी चढ़ते हो, तीसरी सीढ़ी चढ़ते हो, बराबर एक एक स्टेप ही लेते हो ना, कि एक ही बार तीन सीढ़ी ऐसा करके जाते हो। बहुत सारे लोग करते हैं एक ही बार पहले स्टेप के बाद सीधा तीसरी सीढ़ी पे जंप करते हैं, लेकिन चांसेस ये भी होता है कि पहली से जब तीसरी पे जाओगे तो आपका पैर फिसल सकता है और ऐसा गिरोगे कि आपका कभी वो पैर ना ठीक नहीं हो सकता, पैर टूट जाएगा, फ्रैक्चर हो जाएगा, बहुत खतरनाक सीन हो सकता है, ठीक है। तो रिस्क तो नहीं ले सकते, तो अगर रिस्क नहीं लेना है तो यार आठवीं के बाद नौवीं आना पड़ेगा, ये फॉर्मूले के बाद यही फॉर्मूले पे आना पड़ेगा। तो उसी प्रकार जिंदगी में हमने जो भी चीज पढ़ी है हमारे अलग अलग स्टैंडर्ड में, तो उसको लेके आगे चलना पड़ेगा, तभी हम लोग नेक्स्ट टू नेक्स्ट से लेके नेक्स्ट तक जा सकते हैं। और एंड टू एंड हमारा अल्टीमेट गोल यही रहता है कि हम एक अच्छी तरीके से डिग्री हासिल कर ले और उसके बेस पे हम कोई जॉब करें और फिर रियल लाइफ जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हमें जो मिलेगा उसके बदौलत हम एक अच्छा करियर बना सके। यही होता है रियल लाइफ और यही होता है यूज हमारा किसमें, बताओ किसमें, रियल लाइफ में और एजुकेशन सिस्टम में। तो सवाल यह भी है कि कितने परसेंटेज लाना बेटर होता है। तो कहने का मतलब यह है कि जितना आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करोगे, जितना आप चीजों को समझोगे, कॉन्सेप्ट को क्लियर करोगे, उतना आपके परसेंटेज अच्छे आएंगे। तो इसका लेना देना कहीं नहीं है कि अगर किसी के दसवीं में 98 परसेंटेज आए हैं तो लाइफ में सक्सेसफुल बनेगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। लेकिन इतना गारंटी जरूर है कि उस इंसान का नॉलेज, और वो जब ग्यारहवीं में जाएगा ना तो उसको बहुत इजी लगेगा वो ग्यारहवीं, क्योंकि उसने दसवीं का पूरा कॉन्सेप्ट लर्न कर रखा है, तभी जाके उसको 98 परसेंट आए। तो सबसे पहले ये अपने आप से पूछना कि आप बनना क्या चाहते हो और कितने परसेंटेज स्कोर करना चाहते हो। अब इसमें मेरा एक और चीज ये है, कि टॉपर जो होते हैं नॉलेज के साथ टॉपर बनना इज़ वेरी गुड थिंग, लेकिन कुछ ऐसे टॉपर्स भी होते हैं जिनके 98% परसेंटेज आते हैं लेकिन उनके पास नॉलेज ही नहीं होता है। मैं बात कर रहा हूं जो ब्लाइंडली रट्टा मारते हैं, ऐसे भी कुछ कैटेगरी होते हैं, कम होते हैं, लेकिन ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जिनको आप देखोगे तो वो टॉपर होते हैं, 95 98 परसेंट आए होते हैं, लेकिन कोई सवाल पूछ दो आफ्टर द एग्जाम तो बोलते हैं मुझे याद नहीं है। क्यों? क्योंकि उन्होंने बस रट्टा मारा होता है और वो after two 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 three days और आफ्टर वन वीक और आफ्टर टेन डेज वो भूल जाते हैं कि उन्होंने क्या पढ़ा था। लेकिन अगर कोई बच्चा 85 परसेंट लाया है, मुझे एक बात बताना, अच्छे सोच के बताना, अगर कोई बच्चा 85 परसेंट लाया है, ठीक है, और उसको आपने सेम वही चीज जो आपने दसवीं के जो बंदे ने 98 परसेंट स्कोर किए थे वो टॉपर था, और ये समझ लो ये फिफ्थ रैंकर था, ठीक है, ये फर्स्ट रैंकर और ये फिफ्थ रैंकर, तो फर्स्ट रैंकर को 98 परसेंट मिले, आप 10 दिन के बाद उसके पास गए और उसको उसी में से एक सवाल पूछ दिया तो उसने जवाब नहीं दिया, लेकिन आप जो 85 परसेंट जो फिफ्थ रैंकर था उसके पास गए और 10 दिन के बाद फिर से आपने वो एक सवाल पूछा तो उसने उस सवाल का कॉन्सेप्ट आपको समझा दिया, उसका मतलब आपको समझा दिया, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप एक टॉपर हो और आपके पास अगर नॉलेज नहीं है तो आपका वो टॉप करके कुछ वर्थ नहीं है, कुछ वैल्यू नहीं है। वो 98 परसेंट सिर्फ दिखाने के लिए लोग पांच दिन तारीफ करेंगे और इस बंदे ने टॉप किया टॉप किया, फिर भूल जाएंगे, फिर कभी उसका कोई यूज नहीं आने वाला, कभी जिंदगी में आपको वो काम नहीं आने वाला। लेकिन आपने अगर फिफ्थ रैंक भी स्कोर किया है, 85 परसेंट भी निकाले हैं, लेकिन आपके पास वो नॉलेज है और वो नॉलेज आपके पास काफी दिनों तक रहता है और उससे आप रियल लाइफ स्किल डेवलप कर पा रहे हो, तो आपको दुनिया पूछेगी, आप उससे अच्छा चीज कर पाओगे, आप उसको कन्वर्ट कर पाओगे कि यार मैंने कुछ सीखा है और उसके दम पे आपने स्किल सीखा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब आपको टॉपर बनना है तो नॉलेज के साथ बनो, और topper without knowledge is zero. मेरे नजर में वो क्या होते हैं, जस्ट एक जीरो होते हैं, तो वो आपको बिल्कुल नहीं करना, ये बात ध्यान में रखना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप परसेंटेज, एक सवाल है ना जो हमारा टॉपिक जो है, क्या टॉपिक है हमारा कि कितने परसेंट लाना बेटर होता है, तो अगर आप 98 परसेंट ला के जीरो बनना चाहते हो, ये जीरो जो मैंने लिखा है, तो आप 98 लाओ, लेकिन आप 85 लाके भी हीरो बनना चाहते हो तो आप 85 भी लाओ। पर इसका मतलब नहीं है कि आप 85 के लिए ही पढ़ोगे, आप हमेशा टॉप करने के लिए पढ़ो। लेकिन जैसा मैं हमेशा बोलता हूं कि टॉपर ऐसा बनो जिसके पास कंसेप्चुअल नॉलेज हो और वही असली लाइफ में तरक्की कर पाता है, वो रॉक कर पाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट है लाइफ स्किल। अब समझ लो कि अगर कोई बच्चा 98 परसेंट का है, उसने टेंथ में 98 निकाले, ट्वेल्थ में 90 परसेंट निकाल लिए, इंजीनियरिंग में उसके 9 पॉइंटर आ रहे हैं हमेशा, जैसे मेरे तो हमेशा आते थे 8.5 9 पॉइंटर आ जाते थे, ठीक है। एवरेज मेरा भी देखा जाए तो अप्रोक्सीमेटली 8.34 के आसपास मेरा एवरेज होता था। तो यार मैं तो हमेशा से टॉपर रहा हूं, फर्स्ट रैंक सेकंड रैंक रहा हूं। लेकिन अगर कोई बंदा ऐसा है जो हमेशा टॉप करने के बाद उसने रियल लाइफ में कुछ उखाड़ा ना हो, उसको कुछ आता ही ना हो, उसको समझ में ही नहीं आता कि मैंने जो पढ़ाई की है ना उसके अलावा तो मुझे कुछ मालूम ही नहीं है, मुझे तो खाली सिर्फ पढ़ाई का ही पता है, बाकी रियल लाइफ में क्या होता है, कोई स्किल हो गया, कोई एडिटिंग स्किल हो गया, कोई नाचना गाना या फिर कुछ भी दूसरा स्किल, मतलब एक स्किल नहीं है, पढ़ाई के अलावा मेरे पास कोई स्किल नहीं है। तो यार ये थोड़ा सा ना फिर आपको लाइफ में ना पीछे ढकेल देता है। क्यों? क्योंकि जब आप रियल दुनिया में कदम रखोगे, इंजीनियरिंग पास आउट कर लिया, कोई भी पढ़ाई करके पास आउट हो गया, मैं टॉपर हूं, मैं टॉपर हूं, मेरे पास सर्टिफिकेट है, मैं टॉपर हूं, लेकिन रियल लाइफ में उतरे जॉब करने जाओगे, किसी कंपनी में इंटरव्यू देगे तो आप वो पूछेगा आपको कि आपको इसके अलावा क्या आता है, वो बोलेगा सर कुछ नहीं आता, मैंने तो बस याद करना सीखा है फटाफट। तो कंपनी वाले बोलेगा कि यहाँ पे याद करने वाले का कोई काम नहीं है, चलो निकलो, सीधा निकाल देगा, क्योंकि उसको उससे मतलब नहीं है कि आपने कितना अच्छा स्कोर किया, आपको उससे मतलब है उसको कि आप क्या कर सकते हो, आपके पास स्किल क्या है। कोई भी चीज, टाइम मैनेजमेंट क्यों ना हो, कोई भी चीज, मार्केटिंग क्यों ना हो, सेल्स क्यों ना हो, आप अच्छा बोल क्यों ना पाते हो, आप टाइपिंग अच्छा कर लेते हो, कोई तो एक स्किल होगा। अगर वो स्किल है तभी तो कर पाओगे। और स्किल कब आएगा? जब आप उस चीज में फोकस करोगे। तो अगर कोई बच्चा 85% ला रहा है लेकिन वो थोड़ा अपना टाइम बचा के स्किल के ऊपर फोकस कर रहा है, कौन सा स्किल? लाइफ स्किल, समझ आ रहा है? लाइफ स्किल, लाइफ में कई सारी चीजें होती है, उसके ऊपर अगर वो फोकस कर रहा है तो डेफिनेटली मैं आपको बोलता हूं कि ये जो इंसान जिसने 85% स्कोर किया रहेगा वो लाइफ में ज्यादा तरक्की करेगा एज कंपेयर टू वो इंसान जिसने हमेशा 95% स्कोर किया। तो डिफरेंस समझ में आया कि आपको कितने परसेंटेज निकालना चाहिए। आपको परसेंटेज भले ही 90% 95% क्यों ना निकालना चाहिए, लेकिन आपको सम स्किल साथ में लेके चलना चाहिए ताकि वो आपको रियल लाइफ में काम आए। जब आप असली दुनिया में पैर रखोगे तब वो काम आए, ठीक है। और always try to become multiple tasker. अब क्या होता है मल्टीपल टास्कर, जैसे बोलते हैं ना मल्टीटास्किंग करते हैं लोग। मल्टीटास्किंग मतलब क्या होता है? अगर दिन भर मैं सिर्फ पढ़ ही रहा हूं और मेरे को पढ़ाई के अलावा कुछ नहीं आता है तो कहीं ना कहीं आप टॉप तो हमेशा करोगे, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा आप लाइफ में पीछे चले जाओगे। क्यों? क्योंकि इसके अलावा आपको कोई स्किल ही नहीं आता है, ठीक है, क्योंकि आपने मल्टीपल टास्क किया ही नहीं, मल्टीटास्क किया ही नहीं, सिर्फ आप दिन भर बैठ के घर पे पढ़ते थे, दिन भर बैठ के पढ़ते थे, ठीक है। अब हो सकता है कुछ ऐसे बच्चे हैं जो दिन भर बैठ के पढ़ते थे लेकिन उसके अलावा वो थोड़ा बहुत कुछ चीजें कर लेते थे। तो जब वो पढ़ाई करके निकले तो पढ़ाई तो था उनके पास, नॉलेज भी था, परसेंटेज भी अच्छे थे, ठीक है, लेकिन उनके पास कुछ एक्स्ट्रा स्किल था, तो वो अपने रिज्यूम में वो स्किल भी तो लिख पाएंगे। वो जो अपना बायोडेटा बनाएंगे उसमें स्किल लिखेंगे, तो वो जो, जो एचआर होते हैं ना, जो इंटरव्यू लेते हैं, वो देखेंगे भैया इसके पास कुछ तो स्किल है, चलो इसको नौकरी दे देते हैं, हो सकता है ये और अच्छा स्किल ले ले और अच्छे तरीके से आगे बढ़ता रहे, तो वो आपको नौकरी मिलेगा, ठीक है ना। तो यही एक चीजें हैं जो आपको फॉलो करनी है। और डिपेंड ये नहीं करता कि आप कितने परसेंट ला रहे हो, डिपेंड ये करता है कि आप कितना अच्छे से उस चीज को समझ रहे हो, उसका स्किल के तौर पे ले रहे हो, उसको नॉलेज के तौर पे ले रहे हो। तो अगर आप डेफिनेटली ये करते हो तो लाइफ में जरूर से आपको तरक्की मिलेगी। करके देखना, डिफरेंस अपने आप पता चल जाएगा। और कोई भी परसेंटेज खराब नहीं होता, कोई भी परसेंटेज अच्छा नहीं होता, इट इज योर मेंटालिटी, ठीक है। बस इसको अच्छे तरीके से करो और आगे बढ़ते रहो लाइफ में, ठीक है। तो चलो इसी के साथ क्या करते हैं, वीडियो को एंड करते हैं। ऐसे ही और भी टॉपिक्स हमारे चैनल पे हैं, वीडियोस बहुत सारे बने हुए हैं, तो आप देखिए और प्लीज अपने दोस्तों को भी शेयर करके बता दीजिए। वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों तो लाइक कर देना, शेयर करना, और पहली बार चैनल पे आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.